Hello guys, this is your YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। साथ ही जिस स्टॉक्स की मैं डिटेल्स बताता हूँ उस स्टॉक का पूरा बिजनेस मॉडल आपके पास रखता हूँ और इसी खासियत के वजह से काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएशंस मिला हमें चैनल पे बहुत सारे लोगों की तरफ से। और मैं यही चाहता हूँ, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं चाहता हूँ। ना किसी भी वीडियोस पे ये कहता हूँ कि हमारे डिस्क्रिप्शन पे किसी का लिंक है, आप उस पर जाके क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें, चाहे वगैरह वगैरह, जिससे आपको ऐसा लगे कि मैं किसी भी चीज़ का प्रमोशन कर रहा हूँ या फिर कुछ भी, ठीक है। वो पूरा का पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट ये सर्विसेज दिए जा रहे हैं, बट फ्री के सर्विसेज बहुत सारे लोगों को शायद पसंद नहीं आती है, जिसके वजह से काफ़ी सारा लोग आ, परेशान रहते हैं। देखिए स्टॉक का नाम मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, पूरा वीडियो देखिएगा, काफ़ी मज़ा आए, आएगा इस वीडियो पे। गुफिक बायोसाइंस लिमिटेड नाम है इस स्टॉक का। इससे पहले मैंने एस्टेक लाइफ साइंस का बारे में आपको बताया था। स्टॉक की कंडीशन जाके देखिए, ये एस्टेक लाइफ साइंस को तो टक्कर नहीं देगा क्योंकि वो बहुत बड़ी कंपनी है और स्टॉक का प्राइस 1300 को भी क्रॉस कर गया। मैंने 950 पे उस स्टॉक को आपके पास प्रेजेंट किया, सॉरी 650 पे आपके पास प्रेजेंट किया था। अभी स्टॉक 1000 के आसपास में पहुंच गया, ठीक है। ये स्टॉक भी आपको अभी तुरंत मोमेंटम दिखा सकता है। मैं एंड ऑफ द वीडियो आपको बताऊंगा कि इस स्टॉक पे कैसे प्ले करना है, ठीक है। सिर्फ इतना वीडियो को देख के भागिएगा नहीं, और नहीं तो आप स्टॉक को बाई कीजिएगा और बाई करने के बाद आपको प्रॉब्लम आएगी, तब आप हमें कहेंगे कि आपने इस स्टॉक पे रिकमेंड कर दिया। नहीं, मैं रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ। मैं वीडियो पे आपको बहुत सारी जानकारियाँ देने के लिए आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। देखिए गुफिक बायोसाइंस के बारे में आपको शायद कुछ भी पता नहीं होगा। एक्चुअली में ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है, फार्मा सेक्टर की कुछ अच्छी कुछ प्रोडक्ट्स है और जो कि स्पेशलिस्ट इनको माना जाता है, ठीक है। Gufic bioscience limited is engaged in the manufacture of the pharmaceuticals, medical, chemical and botanical products. Botanical products जो है ये कंपनी को बनाती है कुछ खास, ठीक है। फंडामेंटल्स बहुत अच्छा तो नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा ही माना जाएगा, सिर्फ एक चीज़ को छोड़ने के बाद। इतनी छोटी सी कंपनी है 580 करोड़ की, और आप यहाँ पे देखिए स्टॉक का return on capital employ, return on equity देखिए और सेल्स देखिए, ज़बरदस्त डिविडेंड पे करती है ये स्टॉक। और क्या चाहिए, फेस वैल्यू वन रुपीज़ की है, ये भी चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। और प्रमोटर्स की सुपर होल्डिंग है, किसी तरह का कोई प्लीज्ड नहीं है। एक पैरामीटर ये डेड वाली, तो ये डेड वाली मुझे ऐसे लगती है कि धीरे-धीरे करके आपको ये डेड आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, देखिए स्टॉक का अगर लाइफ टाइम चार्ट मैं दिखाऊंगा तो ये स्टॉक 140-50 रुपये तक गया था और जर्नी देखिए कैसे भागा था, ये चीज़ आप ज़रूर नोट कीजिएगा। 2010-11 में ये 6-7 रुपये का हुआ करता था और उसके बाद इसमें क्या मोमेंटम आई थी 150 को लेके गया था इस स्टॉक को। अभी स्टॉक 90 रुपीज़ पे है, मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, पूरी वीडियो देखिए उसके बाद आपको इस स्टॉक पे बनिएगा। अदरवाइज़ मुझे इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा मतलब चिंता होती है कि लोग पूरी वीडियोस देखते नहीं हैं या फिर वीडियोस देखते हैं तो उस पर जो चीज़ें आपको बताई जाती है वो चीज़ें आप सुनते नहीं हैं। देखिए स्टॉक का सेल्स देखिए 2017 में, ठीक है, 2017 से 2019 के दिसंबर क्वार्टर तक का रिजल्ट है और इस रिजल्ट में इनकी प्रॉफिट ही सिर्फ आप, मैं आपको दिखाऊंगा। आ, कंपनी 80 करोड़ 80 लाख की प्रॉफिट की थी, फिर 3 करोड़ की, 5 करोड़ की, 6 करोड़ की, 1, 3 और वगैरह जितना भी है। लेकिन 2019 के दिसंबर क्वार्टर में इन्होंने 7 करोड़ की प्रॉफिट की है और अभी जो सीन चल रहा है वो मार्च क्वार्टर का इनका अपडेट अभी तक नहीं आया है, ठीक है। और अपडेट अगर आएगा तो मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक पे आपको और भी मोमेंटम देखने को मिलेगी। ये अपडेट यहाँ पे नहीं है। देखिए ये ईयर ऑन ईयर पे देखिए इनकी प्रॉफिट, ये होता है कंसिस्टेंट परफॉर्मर का, कंसिस्टेंट परफॉर्मर स्टॉक है ये, याद रखिएगा। देखिए 2018 पे ये तिरपन करोड़ की प्रॉफिट करती थी और ये प्रॉफिट बढ़ते बढ़ते सॉरी सेल्स करती थी, ठीक है। और आ, मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब हूँ इसके वजह से कहीं कहीं पे अगर वीडियोस पे मिस्टेक हो जाए तो इस चीज़ को अप्रिशिएट करके आ, आप अपनी तरफ से इसे खारिज कर दीजिएगा। देखिए तिरपन करोड़ की आ, ये सेल्स करने वाली कंपनी तीन सौ इक्यावन करोड़ की सेल्स कर रही है 2019 में, सिर्फ 10 सालों में सेल्स कहाँ गया। और उस सेल्स को देखते देखते इनकी प्रॉफिट देखिए, प्रॉफिट ज़बरदस्त एक करोड़ की प्रॉफिट करती थी चार सालों तक, फिर दो करोड़, तीन करोड़, चार चार, सात, नौ, सोलह, बाईस और ये चौबीस करोड़ की प्रॉफिट का अनुमान आ रहा है 2020 के आसपास में। स्टॉक का पोटेंशियल देखिए कहीं पे भी माइनस नहीं दिखेगा। Compounded sales growth, compounded profit growth, stock का C A G R, returns on equity, everything in plus, minus कुछ, कुछ भी नहीं नजर आ रहा। डेट की बात की जाए तो डेट देखिए यहाँ पे जो है इनका थोड़ा सा 103 करोड़ 13 करोड़ की डेट है और ये डेट के वजह से थोड़ा सा स्टॉक में क्या होता है ना, प्रॉफिट और थोड़ा सा इनका कम हो जाता है क्योंकि इनको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है और वो इंटरेस्ट अगर ना पे करना पड़े तो कंपनी बहुत ज़बरदस्त भागेगी। इंटरेस्ट देखिए, इंटरेस्ट तीन, तीन, साढ़े तीन करोड़ की इनको इंटरेस्ट पे करनी पड़ती है। अभी चलिए मैं थोड़ा सा इनका बिजनेस मॉडल थोड़ा सा एकदम क्विक रिव्यू देता हूँ और उसके बाद कुछ बातें और भी करूँगा।
देखिए, इस प्रेजेंटेशन के अकॉर्डिंगली मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दी हुई है। कारपोरेट ओवरव्यू देखिए, कंपनी के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। 1984 से लेके ये स्टॉक धीरे-धीरे करके अपना कामकाज स्टार्ट की और गुफिक ग्रुप के बारे में यहाँ पे कुछ, यहाँ पे स्पेशल प्रोडक्ट्स के एमोक्सिसिलिन और जो भी प्रोडक्ट्स हैं यहाँ पे नाम दिया गया है और ब्लॉक बूस्टर ब्रांड्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंस दी गई है। कंपनी के बारे में अगर देखा जाए तो यहाँ पे और भी चीज़ें दिखाई गई है और ये प्रोडक्ट्स पोर्टफोलियो यहाँ पे है, एंटीबायोटिक, एंटी फंगल और यहाँ पे और एक है कार्डियक और इनफर्टिलिटी, एंटीवायरल और प्रोटीन पंप इनहिबिटर सेगमेंट्स। तो कुछ चीज़ें हैं, पूरी फार्मास्यूटिकल है बट इम्पॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। 1970 से लेके और आगे भी है, यहाँ पे देख लीजिए 2016, 17, 18 तक इन्होंने धीरे-धीरे करके बहुत सारे प्रोडक्ट को अपने पोर्टफोलियो पे ऐड किया और साथ ही साथ कुछ खास प्रोडक्ट्स को ला के स्पेशल केमिकल्स जो प्रोडक्ट्स का बनाती है वो काम की है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, ये देखिए कुछ की प्रोडक्ट्स है जो कि आप शायद नहीं समझ पाएंगे, मुझे भी नहीं समझ में आएगा। ये जो एक्चुअली में फार्मा, फार्मा कंपनीज और फार्मा, फार्मा के रिगार्डिंग जिनकी नॉलेज है वो अच्छी तरीके से इस चीज़ को समझ पाएंगे, ठीक है। कंपनी के पास ये प्रोडक्ट्स देखिए, यहाँ पे आ, आ, कुछ केयर प्रोडक्ट्स है, क्रीम्स वगैरह हैं और अगर नीचे जाएंगे तो यहाँ पे और भी प्रोडक्ट्स नज़र आएंगे जो कि आपको नज़र आएगा। ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स हो चाहे जो भी हो। और नीचे और भी देखिए यहाँ पे लीडिंग ब्रांड्स है की प्रोडक्ट्स ऑफर। और इसके रिगार्डिंग आपको एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए कितने सारे प्लांट्स हैं। सबसे पहला प्लांट यहाँ पे देखिए नवसारी प्लांट्स में कौन-कौन से प्रोडक्ट्स बनते हैं। उसके बाद है बड़ोदरा प्लांट है इनके पास, उसके बाद है बेलगम प्लांट्स, यहाँ पे तीन प्लांट्स के नाम दिए गए। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे देखिए, operation in spread across pan India. Pan India मतलब इंडिया के बहुत सारे स्टेट्स में यहाँ पे ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये तो है ही, साथ ही including 23 other countries world wide, मतलब आ, आ, हमारे इंडिया के अलावे भी 23 कंट्रीज़ जो कि आपको येलो कलर पे जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, पुर्तगाल, उसके बाद यहाँ पे देखिए युगांडा, ईरान, कितने सारे जगहों पर इनकी फैसिलिटीज़ प्रोडक्ट्स की जा रही हैं। Strategic location across the global, ये इसको बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाती है। तो ये कुछ चीज़ें मैं छोटी-छोटी चीज़ें मैं दिखा दिया आपको, फाइनेंशियल पे तो आपको बता ही दिया। अभी कुछ खास बातें करूंगा, वीडियो को आ, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा।
देखिए, सबसे पहला चीज़ कि इस स्टॉक पे आप क्यों बनिएगा, इस स्टॉक पे आप क्यों बनिएगा ये खुद से सवाल कीजिएगा। क्या इस स्टॉक पे आप इन्वेस्टमेंट के पर्पस पे जा रहे हैं या फिर शॉर्ट टर्म में एंजॉय करने के लिए जा रहे हैं? इन दोनों चीज़ों को क्लियर करने के बाद स्टॉक पे बनिएगा। काफ़ी लंबे समय से स्टॉक पे ये स्टॉक लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज पे, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट निकाल के नहीं दी है कंपनी, क्योंकि एक भारी करेक्शन आई थी, उसके बाद स्टॉक ऊपर जा रहा, बट फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है, जिसके वजह से मैंने आपके पास प्रेजेंट किया। आप कौन से टाइम फ्रेम के लिए बनना चाहते हैं इस चीज़ को डिसाइड करने के बाद स्टॉक पे एंटर कीजिएगा। बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं लगाना स्टॉक मार्केट पे, more than seven hundred seven thousand stocks are listed in N S E and B S E. तो एक स्टॉक में कभी भी बिल्कुल भी अपना सारा पैसा ना लगाइएगा। और दूसरी चीज़, अगर शॉर्ट टर्म के लिए आप बन रहे हैं तो शॉर्ट टर्म में 110 120 तक का इस स्टॉक पे अप मूवमेंट यहाँ से भी देखने को मिल सकता है। और लॉन्ग टर्म के लिए तो एवरग्रीन आपको फंडामेंटल्स नज़र आ रहा है। लेकिन मैं फिर भी एक चीज़ और कहूँगा इस वीडियो पे कि आप अपने हिसाब से भी स्टडी कीजिए, देखिए जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई किया वो सही है या नहीं है। और तीसरी चीज़, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लें, उसके बाद स्टॉक पे बनिए। और किस टाइम फ्रेम पे बनिएगा इसको डिसाइड करने के बाद स्टॉक पे इंटर कीजिएगा। बाद की झिकझिक इस चैनल पे बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ। और ये सारी चीज़ें आपको इतनी मतलब डिटेल्स वाली वीडियो किसी भी चैनल पे मिले तो आप हमें ज़रूर एक बार कमेंट कीजिए, उस चैनल का लिंक मुझे भेजिए, मैं मैं ज़रूर देखूंगा उस चैनल को भी कि स्टॉक के रिगार्डिंग आपको इतनी सारी जानकारियाँ मुहैया करवाती है या नहीं। आप इस वीडियो पे कमेंट भी कर सकते हैं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.